मुंबई एरपोर्ट पे गुरुवार को लैंडिंग करते वक्त एक प्राइवेट चार्टेड विमान रन्वे से फिसल गया विमान में छे आतरी और दो क्रू मेंबर सवार थे न्यूज एजेंसी पी टी आई के अनुसार इस हादसे में तीन लोग घायल हुए है जिने अस्पताल में भरती कराया गया है डीजी सीए ने बताया कि विशाखा पटनम से मुंबई के लिए उडान भरने वाले विमान वीटी डीबील मुंबई हवाई अड़े पर रनवे 27 पर उतरते समय फिसल गया विमान में 6 आतरी और 2 क्रू सदस्य सवार थे भारी बारिश के कारण द्रिशिता 700 मीटर ही थी मौके पर बचाओ कारे जारी है इस हादसे के बाद की वीडियो में मुंबई एरपोर्ट पर बारिश के बीच रनवे के पास विमान के मलवे को देखा जा सकता है हादसे के दौरान विमान में आग लग गई थी जिस पर आपात कालीन सेवाओं ने काबू पा लिया लियर जेट 45 कनाडा स्थित बॉंबार्डियर एविएशन के एक डिवीजन द्वारा निर्मित नौ सीटो वाला सूपर लाइट बिजनेस जेट है